नमस्कार दोस्तों, Class9 science का चैप्टर नंबर 3 एटम्स ऑफ मॉलिक्यूल्स हम लोग पढ़ रहे थे और इस वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे atomic mass के बारे में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो atomic mass का जो कंसेप्ट है ये आया डाल्टन्स atomic थ्योरी से। ठीक है, तो डाल्टन्स atomic थ्योरी हम लोग पिछले वाले वीडियो में पढ़े ही हैं। तो उसमें डाल्टन्स के द्वारा ये बताया जाता है कि एटम्स जो भी है डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट के सबके अलग अलग मासेस होंगे। मतलब एक एलिमेंट का जो भी है उसका एक पार्टिकुलर mass होगा, atomic mass होगा, दूसरे का दूसरा होगा, तो इस तरह से हर एक का अलग अलग होगा। ये डाल्टन के जो पोस्टुलेट था उसमें बताया गया। ओके, अब बात ये आ जाती है कि atomic लेवल पे हमको mass कैलकुलेट करना है। ठीक है, अब उतना छोटा तो कर ही नहीं सकते, बहुत प्रॉब्लम होगी, मतलब कर ही नहीं सकते एक्सेप्ट, मतलब कि उस टाइम की अगर जो एटीन नाइनटीन सेंचुरी की यहाँ पे बात हो रही है तो उस समय साइंटिस्ट तो कैलकुलेट कर ही नहीं सकते थे, कैसे उस लेवल पे जाके करेंगे। और वैसे भी एक दो करना भी नहीं है, यहाँ पे मोर देन हंड्रेड एलिमेंट है, सबका atomic mass कैलकुलेट करना है, तो ये करना काफ़ी मुश्किल है। तो आप, आप देख सकते हैं पीरियोडिक टेबल है, पीरियोडिक टेबल में आप देख सकते हैं इतने सारे एलिमेंट है, सबका atomic mass कैलकुलेट करना है, ये तो प्रैक्टिकली पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि और atomic लेवल पे mass कैलकुलेट करना है। तो इसका निकालने के लिए, इसका atomic mass निकालने के लिए साइंटिस्टों ने एक अनूठा तरीका निकाला जिसका कंसेप्ट का नाम हो गया relative atomic mass. ठीक है, तो इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं हम लोग कि कैसे atom का mass निकाला जाता है। ठीक है, तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम समझ लेते हैं कि एक फल की दुकान है। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारे फल हैं उसके पास, फल के दुकानदार के पास। ठीक है, अब लेकिन प्रॉब्लम उसके पास ये है, मान लेते हैं हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, मान लेते हैं कि उसके पास जो पास वो बटखरा नहीं है। ठीक है, तो अब वो वेट करेगा कैसे? ठीक है, तो इतने सारे फल है, उसको बेचना भी है, लेकिन उसके पास वेट करने का जो वेट जो होता है जिससे बाहर नापा जाता है, एक केजी, दो केजी, आधा केजी, तो वही नहीं है इसके पास, लेकिन इसको फल तो बेचना है। तो अब ये क्या दिमाग लगाएगा? तो इसने एक दिमाग लगाया फल वाले ने कि एक सबसे एक नॉर्मल से तरबूज को उठाया। ठीक है, तरबूज को उठा के और इसको क्या किया कि उसने ट्वेल्व डिवीजन कर दिया। ठीक है, ट्वेल्व, ट्वेल्व डिवीजन कर दिया तरबूज का और उसको एक एक यूनिट बना दिया। ठीक है, अब उसके रेस्पेक्ट में वो सारा फल इसमें बेचेगा। ठीक है, तो ये एक उसने आइडिया लगाया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक तरबूज था तो उसको इसने ट्वेल्व भाग में बराबर भाग में बांट दिया। ठीक है, अब एक भाग को, एक तरबूज के एक भाग को जो कि बराबर बराबर है, उसको एक यूनिट बोल दिया। ठीक है, अब उस एक यूनिट से लेके वो कंपेयर कर करके वो सेब भी बेच रहा है, अमरूद भी बेच रहा है, आम भी बेच रहा है, हर फल को वो इसी रेस्पेक्ट में बेच रहा है। ठीक है, तो ये यहाँ पे कंसेप्ट है। ठीक है, तो ये जो कंसेप्ट इसने लगाया, ठीक है, इसको रिलेटिव फ्रूट mass हम लोग बोल सकते हैं। यहाँ पे आप कंसेप्ट भी देखते हैं रिलेटिव फ्रूट mass. ठीक है, तो इसने जो फल बेच रहा है ये रिलेटिव फ्रूट mass के तौर पे इसने फल बेच रहा है। ठीक है, एग्जैक्टली तो सही नहीं हुआ, लेकिन एक रिलेटिव टर्म पे ये सही हो जाएगा। ओके, तो यही कंसेप्ट लगाया साइंटिस्टों ने atom का mass निकालने के, डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट का जो atomic mass है वो निकालने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे कंसेप्ट आ जाता है relative atomic mass. ठीक है, तो 1961 में तो क्या हुआ कि उसके पहले 1961 के पहले अलग अलग एलिमेंट पे ट्राई, जैसे ऑक्सीजन पे और ये सब पे ट्राई किया जाता है, लेकिन उतना सक्सेस नहीं मिल रहा था। तो 1961 में जो साइंटिस्ट की टीम बैठी और यूनिवर्सली एक्सेप्टेड कर लिया कि हाँ हम लोग सबको यही मानेंगे कि हम लोग कार्बन 12, कार्बन का जो atomic mass होता है उसको हम लोग लेंगे, ठीक है। तो कार्बन में भी कार्बन के दो तीन आइसोटोप क्या होता है वो अभी आगे के क्लासेस में आएगा। अभी के लिए समझ लीजिए कि कार्बन 12 का आइसोटोप लिया, कार्बन 13 भी होता है, कार्बन 14 भी होता है, लेकिन इसमें से कार्बन 12 का लिया गया, ठीक है, रेफरेंस के लिए। जैसे यहाँ पे तरबूज लिया गया था वैसे यहाँ पे अगर वो वाला कंसेप्ट समझ में आ रहा है तो ये भी तुरंत आ जाएगा। तो कार्बन 12 का उन्होंने आइसोटोप लिया, ठीक है, और ये बता दिया कि one twelfth of the mass of the carbon 12 atom, ठीक है, वो एक यूनिट mass होगा। तो वन atomic mass जो होगा वो एक कार्बन का जो atom का जो mass होगा उसका वन ट्वेल्थ कर लेंगे। जैसे वहां पे तरबूज का वन ट्वेल्थ कर दिए थे, वैसे यहाँ पे कार्बन के जो atom होगा उसका mass को वन ट्वेल्थ कर देंगे, ठीक है। तो सेम कंसेप्ट वहां पे भी लिया जाता था, तो वहां पे भी बारह भाग में बांटा गया था तरबूज को। यहाँ पे कार्बन के जो atom का, atom को तो काट नहीं सकते, लेकिन उसका जो भी mass होगा कार्बन का उसके वन ट्वेल्थ, उसका बारहवां हिस्सा को हम लोग एक यूनिट मान लेते हैं, ठीक है। अब इसी रेस्पेक्ट में बाकी का हम लोग सारा का mass निकाल देंगे, ठीक है, जितने भी एलिमेंट है उस सबका atomic mass हम लोग निकाल देंगे। तो यहाँ पे कंसेप्ट हो गया, तो यही इसका डिफिनेशन भी हो जाएगा आगे जाके कि अगर हम लोग इसके डिफिनेशन की बात करें तो relative atomic mass of an atom is defined as the average mass of an atom as compare to one twelfth of the mass of the one carbon atom. तो वन कार्बन atom का वन ट्वेल्थ ऑफ द mass जो होगा वही average atomic mass होगा, मतलब कि एक यूनिट जो atomic mass होगा वो one twelfth of the mass of the carbon atom होगा, ठीक है। तो यही इसमें कंसेप्ट आ जाता है। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह होगी कार्बन 12 का atomic mass यहाँ पे लिया गया है, ठीक है। अब कुछ एलिमेंट का देख लेते हैं तो उसका atomic mass कितना होगा, जैसे कि हाइड्रोजन, ठीक है। तो हाइड्रोजन का atomic mass mass वन होता है और atomic mass को यू से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे ध्यान देने की बात है, यू इसका रिप्रेजेंटेशन होता है और atomic mass को वन, हाइड्रोजन का वन होता है और यू से इसको रिप्रेजेंट करते हैं, सबको ही यू से रिप्रेजेंट करेंगे। तो उसी तरह का हम लोग यहाँ पे लिए थे कार्बन, ठीक है। तो कार्बन का हम लोग बेसिक लिए थे तो one twelfth of the mass of the carbon था, तो वहां पे ट्वेल्थ ही हो जाएगा क्योंकि वन ट्वेल्थ किए थे, ओके। तो यहाँ पे ट्वेल्थ है। उसी तरह हाइड्रोजन हो गया तो वन हो जाएगा, नाइट्रोजन का फोर्टीन होता है। तो ये एक तरह से याद रखने की चीज है और ये इसका relative atomic mass इसका हो गया, atomic mass भी इसको बोल सकते हैं। उसी तरह से ऑक्सीजन का 16 हो गया, सोडियम का 23 हो गया, मैग्नीशियम का 24, सल्फर का 32, क्लोरीन का 35.5, कैल्शियम का 40, ठीक है। तो इसी तरह से सारे एलिमेंट का atomic mass यहाँ पे निकाला गया, okay. Thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।